आज की इस video में बात करेंगे desktop support job responsibilty के बारे में। यानी कि अगर मैं बात करूं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की, तो जो एक इनिशियल कैरियर होता है desktop support की जॉब का, शायद कंपनी आपको क्या काम करना पड़ता है। अगर आप एक मल्टीनेशनल कंपनी में जा रहे हो, कोई सी भी मल्टीनेशनल कंपनी हो, तो वहाँ पे लाइक डिफरेंट डिफरेंट इंजीनियर्स होते हैं या डिफरेंट फील्ड होती हैं। लाइक Hardware Engineer अलग होता है, एप्लीकेशन इंजीनियर अलग होता है। तो कुछ इस तरीके से वहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट इंजीनियर मिलेंगे। जो अब देखो डिपेंड करता है कि आप मल्टीनेशनल कंपनी में जा रहे हो या एक स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन में जा रहे हो। बेसिक और जो एक नॉर्मल ट्रबल शूटिंग होती है, आ, मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे desktop support L one profile की, और इसमें बेसिकली एक एल टू profile भी होती है जिसको desktop support L two profile भी बोलते हैं। तो अगर मैं बात करूं L1 profile की, तो जो बाकी टीम्स होती हैं बैकएंड पे बैठी हुई होती हैं, चाहे वो नेटवर्क टीम हो, चाहे वो सर्वर टीम हो, चाहे वो एप्लीकेशन टीम हो, कोई सी भी टीम हो इस फील्ड से रिलेटेड, तो होता क्या कि जो नॉर्मल ट्रबल शूटिंग होता है, लाइक सिस्टम वर्क नहीं कर रहा है प्रॉपर, तो पहले अपन लोग उसको चेक करते हैं कि सिस्टम में एग्जैक्ट इशू क्या है, या एप्लीकेशन नहीं चल रहा है तो एप्लीकेशन को पहले टेस्टिंग करते हैं, या मतलब उस एप्लीकेशन पे इशू देखते हैं कि ये लोकल सिस्टम का इशू है या मतलब बैकएंड से इशू है या सर्वर के एंड से इशू है। तो जो एक on the floor trouble shooting होती है, उसी मशीन को रिप्लेस कराना है, लैन केबल चेंज करना है, कुछ इंटरनेट का इशू है, या एंटीवायरस को अपडेट करना है, कोई एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है, कोई एप्लीकेशन रिमूव करना है। तो जो एक इनिशियल स्टेट होता है, जो थोड़ा सा काम होता है लगभग, मैं तो यही कहूँगा क्योंकि इतना टेक्निकली नहीं होता है desktop support L one में। आप ये बोलो कि 50% हम लोग पहले से कर रहे होते हैं अगर आप एक IT की बैकग्राउंड से हो, और 50% एक कंपनी के इंफ्रास्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग वहाँ पे कर रहे होते हैं। हाँ, बट मैं यहाँ पे ज़रूर बोलूँगा कि एक इनिशियल लेवल के लिए ये काफ़ी अच्छी जॉब होती है। आपको लाइक फिर एक नॉलेज हो जाता है, एक बेसिक नॉलेज हो जाता है ना, तो आप किसी भी फील्ड में फिर मूव कर सकते हो। वो चाहे सर्वर में जाना चाह रहे हो, लिनक्स में जाना चाह रहे हो, क्लाउड में जाना चाह रहे हो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में जाना चाह रहे हो, सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन में जाना चाह रहे हो, तो बहुत सारी फील्ड आपको मिल जाती हैं एज ए एक्सपीरियंस बेसिस पे। जो desktop support L two profile होती है लेवल टू, तो बेसिकली इसमें होता क्या है कि जो लेवल टू की profile है तो इसमें एक एडवांस लेवल पर ट्रबल शूटिंग करनी पड़ती है। यानी कि जैसे desktop support L one का बंदा अगर उससे नहीं हुआ तो desktop support एल टू के पास जाएगा, और आप सीधा कर लीजिए जो कंपनी के सीनियर पर्सन होते हैं, लाइक मैं बात करूं VP, vice president, senior vice president, MD company के, तो वहाँ पे हम लोग एल टू सपोर्ट प्रोवाइड कराते हैं, जो कि मतलब एक एक्सपीरियंस कैंडिडेट होता है उनके लिए, और उनका एक कम्युनिकेशन भी अच्छा खासा होता है। तो वो एल टू एक एक्सपीरियंस बेस्ड कैंडिडेट होता है, तो एक सीनियर मैनेजमेंट पे, सीनियर लेवल पे लाइक प्रोवाइड कराते हैं ट्रबल शूटिंग। जहाँ तक कंपनी से देखा जाए, क्योंकि अगर बंदे का एक्सपीरियंस ज़्यादा होगा तो ऑब्वियस सी बात है उसे नॉलेज ज़्यादा होगा। तो बस वही है, काम लगभग दोनों के सेम ही होते हैं, बस एक एडवांस लेवल पे होता है, एक बेसिक लेवल पे होता है। तो ये होता है बेसिकली desktop support L1 और L2 profile का। कोई मास्टर होने की ज़रूरत नहीं है कि आपको बहुत कुछ करना पड़ेगा, बहुत सीखना पड़ेगा तब जाके इंटरव्यू क्रैक होगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। आप बेसिक क्वेश्चंस याद करो, उन क्वेश्चंस के फंडामेंटल सीखो। कि आप एक स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन में स्टार्टिंग में जाते हो तो आपको वहाँ पे बहुत कुछ सीखने को मिलता है, क्योंकि सारा कंट्रोल ही अपने हाथ में होता है। स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन में ये नहीं होता कि आपको चार महीने बाद एडमिन क्रेडेंशियल दिए जाएंगे या चार महीने बाद आपको एडमिन पासवर्ड दिए जाएंगे, क्योंकि स्टार्टिंग से ही एक दो महीने बाद ही आपको सारे पासवर्ड वहाँ पे दे दिए जाते हैं और आपको सारा एक्सेस दे दिया जाता है, चाहे वो सर्वर का हो या एडी का हो या नेटवर्क का हो या एप्लीकेशन का हो, क्योंकि वहाँ पे इतनी ज़्यादा सारी चीज़ें यूज़ नहीं होती हैं और उन्हें भी पता है अगर बंदे दो तीन होंगे तो सबको एक्सेस देना पड़ेगा, क्योंकि और सारा काम भी उनका हैंडल करना पड़ता है, वो चाहे हार्डवेयर हो, एप्लीकेशन हो, सर्वर हो, यूज़र रिलेटेड हो, सिस्टम हैंगिंग हो, सिस्टम रिप्लेसमेंट हो, तो सारी चीज़ें ये देखनी पड़ती हैं। बट बेसिकली जो एमएनसी कंपनी होती हैं उसमें भी सिस्टम रिप्लेसमेंट के एक अपने अलग प्रोसेस होते हैं। तो, तो बस यार दोस्तों आज की video में इतना ही। मेरा नाम है शुभम, मैं मिलता हूँ अपने नेक्स्ट video में। Till then have a great moment and don't forget to like, share and subscribe. Thank you so much for coming here. जय हिंद, जय भारत एंड बी सेफ।